What is the difference between race, ethnicity and nationality? तो रेस जो होता है वो फिजिकल फीचर्स को बोला जाता है, जैसे कि स्किन कलर, हेयर, आई, इन सब के कलर कैसे हैं और फिजिकल बिल्डअप कैसा है बॉडी का, ये सब रेस के फीचर्स होते हैं। वहीं पर Ethnicity जो होता है वो किसी पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल के कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स को डिनोट करता है, जैसे कि लैंग्वेज कौन सी बोलते हैं, उस लैंग्वेज के एक्सेंट कैसे हैं, रिलीजन क्या फॉलो करते हैं, ड्रेसिंग सेंसेस क्या हैं, फूड हैबिट्स क्या हैं, कस्टम्स क्या हैं, ये सब Ethnicity के फीचर्स हो जाते हैं। वहीं Nationality काफ़ी नया कॉन्सेप्ट है, ये सिटीजनशिप से और लीगल एस्पेक्ट पे बात करता है। स्किन के कलर के सेंस में रेस को चार भागों में बांटा गया है। वाइट स्किन होती है तो उसे कॉकेशियन कहते हैं, ब्लैक को निग्रॉइड कहते हैं, येलो को मंगोलॉइड कहते हैं और ब्राउन को एस्ट्रोलॉइड कहते हैं। ऋग्वैदिक टाइम में भी जो वर्ण सिस्टम में सोसाइटी को बांटा गया था वो इसी स्किन कलर के बेसिस पे वर्ण सिस्टम में सोसाइटी को बांटा गया था उसका। और लेटर वैदिक के एंड पीरियड तक आते आते स्किन कलर को प्रोफेशन ने चेंज कर दिया और महाजनपद पीरियड आते आते इसमें सोशल हायरार्की और एंडोगैमी की वजह से इसमें डिस्क्रिमिनेशन और काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। और अगर आसान भाषा में इसको सम, समझना हो तो पाकिस्तान में जो लाहौर वाला रीजन है और इंडिया में जो अमृतसर वाला रीजन है, उसमें जो दो इंसान रहते हैं उनकी सेम Ethnicity हो सकती है, फूड हैबिट्स और ये सब चीज़ें काफ़ी सेम हैं तो उनकी Ethnicity सेम हो सकती है, लेकिन लेकिन उनकी Nationality अलग अलग होगी। वहीं पर बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में जो व्यक्ति रहता है और राजस्थान या गुजरात में जो इंसान रहता है, उन दोनों की रेस अलग होगी, वो मंगोलॉइड रेस का होगा और यहाँ पर ऑस्ट्रोलाइड या फिर कोई दूसरे रेस का भी हो सकता है। तो ये डिफरेंस होता है रेस, Ethnicity और Nationality के बीच में। इसी तरह की रोचक वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें बिटवीन द डिफरेंस।